तो गई से अगर बात करते हैं इस साल की one of the best smartphone की तो इसमें definitely 1 plus Z का नाम आता है और इस smartphone का बेट काफी customer काफी time से कर रहे हैं तो जल्दी market में आपको यह देखने को मिलने वाला है तो दोस्तो पहले ऐसे leaks थे कि one plus Z से launch करेगा one plus eight light के नाम से उसके बाद rumors आए कि one plus Z के नाम से याएगा और आप recently leaks की मान है तो ऐसा लगता है कि आपको one plus not के नाम से ये market में देखने को मिलेगा जितनी confusion दोस्तो इसके नाम को लेकर है उतनी confusion इसके specs को लेकर भी है क्योंकि काफी सारी नई detail इस phone के बारे में आती रहती है तो दोस्तो जन customers का budget कम है और जो one plus eight series का उफ़ोर्ड नहीं कर सकते उनके लिए one plus not का option best होगा क्योंकि दोस्तो ये आपको देखने को मिलने वाला है काफी कम budget में और काफी अच्छे specs and price के साथ so guys सबसे पहले बात करते हैं इसके display की तो यहाँ पर आपको 6.5 इंच की super amelo display देखने को मिलेगी और दोस्तो अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपको 90 hertz का refresh rate भी देखने को मिलने वाला है और दोस्तो अगर बात करें इसके fingerprint scanner की तो इन display fingerprint scanner का support आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा इसके लावा दोस्तो अगर बात करें इसके design की तो यहाँ पर आपको पंचोल का design देखने को मिलेगा डिस्पले के बाद अगर बात करें दोस्तो इसके performance की तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा Snapdragon 765G chipset तो दोस्तो यह 5G के साथ आने वाला है तो काफी अच्छी performance आपको देखने को मिलेगी अगर variants की बात करें तो यहाँ पर आपको 6GB से लेकर 12GB तक की RAM देखने को मिलेगी बहीं पर 128GB तक की storage इस phone के अंदर आपको देखने को मिलेगी तो गैस performance वाइस भी यह smartphone काफी खमाल का होने वाला है और definitely गैस यहाँ पर आपको oxygen OS का support देखने को मिलेगा तो काफी smooth performance आपको इस phone के अंदर देखने को मिलने वाली है एक और जो इस phone की highlight है वो है इसका camera setup पहले से rumor थे दोस्तों कि इसमें आपको triple camera setup देखने को मिलेगा जिसमें आपको 48MP का primary camera देखने को मिलने वाला है लेकिन अगर latest leaks की मान है तो यहाँ पर आपको quad camera setup देखने को मिलेगा और इसमें आपको primary camera 64MP का मिलने वाला है तो दोस्तों अगर OnePlus 64MP का quad camera setup देता है तो यह काफी कमाल की बात होगी और काफी customer इसको definitely पसंद करेंगे अगर front camera की बात करें तो punch hole में लगा हूँ 16MP का selfie camera आपको देखने को मिलेगा तो guys इस phone के अंदर काफी camera quality आपको देखने को मिलने वाली है साथ ही इसकी battery की details में leaks हो चुकी है और यहाँ पर आपको 43MP की battery देखने को मिलेगी जो की 30W fast charging support के साथ हने वाली है अगर design की बात करें तो back से OnePlus के सभी smartphone से different होने वाला है और back में आपको Gorilla Glass का production भी देखने को मिलेगा तो guys यहती सारी details OnePlus Z smartphone के बारे में अब देखना यह ज़्यादा interesting होगा कि यह किस नाम से आएगा और क्या यह सारी specs के साथ आने वाली है अगर दोस्तों बात करते हैं इसकी price की तो legs की according यह 25,000 के अंडर में आपको देखने को मिलेगा ऐसे rumors हैं दोस्तों कि 10 July को आपको market में भी देखने को मिल सकता है तो ज़्यादा बेट आपको नहीं करना पड़ेगा OnePlus Z smartphone के लिए और definitely यह next month company के तरफ से announce होगा और आपको market में भी देखने को मिलेगा So guys आप हमें बताइए कि आप OnePlus Z smartphone के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इस phone की तरफ जाना चाहेंगे और अगर आपका कोई और भी comment हो तो आप लेख सकते हैं So guys इस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो अच्छे लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आप तो चैनल को सस्क्राइब कर लेना ताकि आपको इसे टैक वीडियोज मिलते रहें मैं मिलता हूँ आपको नेश्ट वीडियो होएं जब तक के लिए गुड़वाएं